आयायम रायपूर का सात्वा दिक्षांत समारों मनाया गया। आगे बढ़ते हैं उन्हें सफलता मिलती है। नई दिशा में ले जाने के लिए इस देश को रानमंती जी की सोच और जो खल्पना है उन्हें नया भारत। नए भारत के नर्वाण में यही युवाशक्ति काम आएगी। आपके हाथ में ही आने वाला कल का भारत है, भविश है, देश है और एक अभी तक आपने यहां दो साल उसके पहले अलग अलग सहस्तान में आपने ग्रेजिशन किया। आपने वक्त विजारे, आपने तैरना तो सीखिया, स्वींग पूल में तैरना सीखा है, एक छोटे से चालिज बाई चालिज के पूल में आपने सीखा है, अब जो आप यहां से निकलेंगे, तो साल आपको हाथों में इतनी ताकत होने चाहिए कि समुद्र को भी आप तैर सकें, नदियों को भी क्रवार कर सकें, तो यह चमता आपके अंदर विक्सित यहां हुआ है, यहां बेहतर तैराग बनके निकलें, जीवन में नई उप्लब्दी आसिल करें, और जिस शेद्र में भी जाए, मैं इससे प्लिक कहूंगा कि छतिस गड़ में आपने बहुत वक गुजा रहा है, बहुत समय गुजा रहा है, तो 36 गड़ को हमेशा याद रहे हैं, और 36 गड़ के लिए क्या पॉस्क्यू कर सकते हैं, यह भी आपके मन में होना की जीए, मैं इस नहीं कहूंगा, आज मैं सुबह पेपर पढ़ रहा था, मुरे बहुत अच्छा लगा, तीन की समघार, आई, हमें के था, उस समघार को सुनकर मैं, मुझे लगा मुझे जब यहां बुलाया जाता है, यह इन सानों में बुलाया बुलाया जाता है, तो मुशे प्रतिक्रिया पूछी जाती, कैसा लगता है मुख्यमंतरी को, 2010 से 2017 की यात्रा इस सटान गा जब बच्च तो भी किरने वाले कूनहें कि आ आप श्चिय्ट गड़कों देश और दुनियाके साबने इस्थापित कराईगी कि यह संसान कैसा ہے आपसे हमारी पैचानों 26 गड़की पैचान pumps looking मनच में बैटे लोग की पैचान बनेगी कि आप उनके स्टुडेंट थे एज बास दिमाथ में जरूर रखना कि जबी मन में भै और नहीं होना चामब कि ऑप निरासा कभी किसी अस्फलटा के पिसे बिलकूल नहीं होने चैजिए एक बार स्फल होंगे दो बार अस्पल होंगे मगर जो अस्पल होता है वहीं सफलता मिल उसको मिलती है इसलिए यह दिवात में रखना चाहिए हर प्राजय की पीछे कुछ सदब कुछ हमारी कमी रहती है आए एम एक ड्रोल और शचिवरेंश में बहुत सारे हैं और सब का ग्लोबली एक मान्यता है आए एम ग्राजवेट निप्रमा पुलर और फेलो उनको विदेश में भी और भारत देश में भी बहुत वालीओ करते हैं आए एम राइपूर साथ साल के अंदर ऐसे जगा पॉंचे हम जो बहुत सारे इंस्टिटूट्स ने 20-25 साम में पॉंचे लिए फेलो डिगरी देना मत्रब पहुत देना इंस्टिटूट्स में सानल तक में होता है कि एकडेमिक स्ट्रेंथ होना है ऐसे स्टूडेंट्स जो रिसर्च में एकदम पुरे मन लगा कर करने के लिए आपको रुड़ना पड़ता है इसे बहुत सारे रिक्वाइर्मेंट्स होते हैं फेलो के डिगरी पीएश्टी के इकवल डिगरी अगर आज आप सबके साम में आट ऐसे लोग फेलो के डिगरी भी इधर भीए इसलिए मैं मानती हूँ academic standards और academic rigor जो IAM भारत देश में जितने भी है उसमें जो academic rigor मिलता है वो academic rigor को IAM राइपूर में सिर्फ साथ साम में पाउंच पाए हैं वो एक बहुत बार वड़ा achievement है और मैं बीच-बीच में जो आपे कर रहे थी डारेक्टर और सियम साथ से इसे सपस्ट दिखता है कि state government के पूरे समर्तन और assistance के साथ इस institution आगे बढ़ रही है ऐसे institution को पूर्ट साहन देने वारे सथकार को मैं बदाई देना चाहते हूं क्यूंकि Higher Education Learning of Good Higher Education Centers Bringing in of such institution एक राजी सथकार को बहुत पूर के credibility पढ़ाने में अच्छे काम हाता है इसलिए मैं मानिय मुक्यमंत्री जी को मेरी दरख से बदाई देना चाहते हूं कैसे institution को पूर्ट साहते हूं For more news updates do subscribe, like, share and comment Clipper28